Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. And आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे day eight out of fourteen introduction to trigonometry. ये चैप्टर बहुत ही इजी है I would say, क्योंकि ये मतलब इसमें बस आपको रेशियोज लर्न करने हैं और एक एक्सरसाइज इसमें थी 8.3 लास्ट ईयर, मतलब लास्ट ईयर भी वो डिलीटेड थी और इस ईयर भी वो डिलीटेड है। तो हम न्यू एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं एज you all know. तो हम इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री भी उसी तरीके से पढ़ेंगे जिस तरीके से बाकी चीज़ें पढ़ी हैं। बाकी चैप्टर्स जो हमने, बाकी के जो सेवन चैप्टर्स हैं हमने उसमें सारी चीज़ों को कवर किया है। आप लोगों ने वीडियोस होपफुली देख रखी होंगी। अगर आप लोगों ने वन टू सिक्स लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो वो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं क्या कि हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन कवर करते हैं एज you all know. फिर हम लोग यहाँ पर एक्सरसाइज कवर करते हैं, बट एक्सरसाइज का हम तरीका बताते हैं, करनी आपको हमारे साथ साथ होती है, है ना। आप उसको सॉल्व करते चलो, मैं आपको क्या बताऊंगी, करने का तरीका बताऊंगी, आपको भी याद हो जाएगा और हम समझा भी पाएंगे अच्छे से, ठीक है। एक्सरसाइज के बाद हम लोग समरी देखते हैं, जिसमें हम लोग ये देखते हैं कि हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी आज के लेक्चर में, हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी। साथ ही अगर हमें ज़रूरत पड़ती है तो पी वाई क्यूज़ भी बता देते हैं जो एक्सरसाइज से रिपीट हुए थे as it is without value changes. तो ये सारी चीज़ें हम लोग इस ही लेक्चर में कवर कर लेते हैं और ये बहुत ही बढ़िया लेक्चर होने वाला है, पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो हम लोग डे एट को स्टार्ट करते हैं without wasting your much time. अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोज़ आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। Answer writing, way of answering in board, सारी चीज़ें आप लोगों को अवेलेबल मिलेंगी इस यूट्यूब चैनल पे, इसलिए सब्सक्राइब कर लो। Now let's get started. अब इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री अगर हम पढ़ते हैं तो ट्रिग्नोमेट्री का मतलब क्या है? ट्राई मतलब क्या होता है? तीन, है ना, मेजर, ठीक है। थ्री का ट्राई मतलब हो गया ये, और गोनोमेट्री का मतलब भी अभी हम समझाते हैं। थ्री, थ्री साइड्स, और मेट्री का मतलब क्या हो गया, गोनो का मतलब क्या हो गया, साइड्स। थ्री का मतलब क्या हो गया, ट्राई का मतलब थ्री हो गया, गोनो का मतलब हो गया साइड, और मेट्री का मतलब क्या हो गया, मेजर, मेजर। तो हमने क्या समझा इससे, हम किसका इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, तीन साइड का मेजर का, तीन साइड के मेजर का इंट्रोडक्शन हम लोग पढ़ रहे हैं। अब ये तीन साइड का मेजर यूजुअली किस में होता है, ट्रायंगल के अंदर होता है, क्योंकि एक दो तीन, तीन इसकी साइड्स होती हैं, ठीक है जी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना ये चैप्टर। यहाँ लिखा है ट्राई का मतलब हो गया थ्री, गॉन का मतलब हो गया साइड्स, मेट्रॉन का मतलब हो गया मेजर, ठीक है।
इजिप्ट, ये बेबीलोन, ये सब क्या बता रखा है कि कैसे कहाँ पे ये अर्लीस्ट वर्क हुआ और किस तरीके से हमें पता चला। अब हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं इंट्रोडक्शन। अब इंट्रोडक्शन में क्या है, trigonometric ratios of the angle. अब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज भी हमें आगे पढ़ने हैं तो उसका भी यहाँ पर दे रखा है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या है। कुछ ऐसे ratios of right angle triangle जिसमें आपके to with respect to acute angles, उसी को ही हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कहते हैं। ये चाहो तो कर लेना, वन मार्क्स में आ सकता है ये जो हमारे पी टी वन और पी टी टू पेपर होते हैं। उसके बाद है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ भी हम लोग पढ़ेंगे। इसमें तीन आइडेंटिटीज़ हैं, उनको हमें लर्न करना है और उस पर क्वेश्चंस करने हैं। तो बहुत ही ईजी चैप्टर ये होने वाला है। अब आप लोगों को पता है, अगर हम जो है ट्राइंगल की बात करते हैं, रेशियोज़ पे पहुंचने से पहले अगर हम बेसिक्स की बात करते हैं कि आपको पता होना चाहिए राइट ट्राइंगल में, राइट ट्राइंगल में हाइपोटेन्यूस ये लॉन्गेस्ट साइड होती है और side opposite to angle A, side opposite to angle A ही तो कहलाएगी ये, और ये side adjacent to angle A है, ठीक है, एडजेसेंट यानी कि यूँ, और ये क्या है, बिल्कुल अपोजिट ही तो है साइड एंगल ए के। तो हम लोग इधर से क्या जान गए कि ये हाइपोटेनियस हो गया, ये इसके सामने वाला है तो ये परपेंडिकुलर हो गया, और ये नीचे इसके जो है वो बेस कहलाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट हमने बता दिया है आपको। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हम कैसे निकालेंगे। अब आप लोगों को इन सबके नाम याद रखने हैं, साइन, कॉस, और आगे भी होता है इसमें साइन साइन ही रहता है, बस ई हट जाता है, ठीक है। साइन, कॉस, टेन, कॉट, है ना, ये सारे आ, और दो और हैं, उनको भी हम लिख लेंगे, मतलब बाद में बता देंगे। तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं। अब जैसे साइन ऑफ एंगल ए निकालना है, अब हम लोगों को पता क्या रहना चाहिए कि साइन किसका रेशियो होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस का, ठीक है। कॉस किसका होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस का, ठीक है। टेन किसका होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस का, ठीक है। अब इसको याद करना बहुत मुश्किल होता है, तो इसको याद करने का तरीका क्या है, ये साइन है, कॉस लिख लिया, टेन लिख लिया साथ में, ठीक है। साइन क्या पढ़ा हमने अभी, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। कॉस क्या पढ़ा हमने, परपेंडिकुलर बेस अपॉन हाइपोटेनियस। अब क्या करोगे, इन दोनों को डिवाइड कर दोगे तो टेन निकल आएगा, क्योंकि ये इसका रेशियो होता है। इन दोनों को डिवाइड किया तो एच से एच कैंसिल हो गया, तो पी अपॉन बी आ गया, ये आ गया टेन, ठीक है। ईजीली हम लोग सारे रेशियोज निकाल सकेंगे। अब एंगल ए के टर्म्स में हमें बताना है। अब एंगल ए ये है, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होगा तो ये बी सी क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो गया। हाइपोटेन्यूस क्या होती है, लॉन्गेस्ट साइड होती है अपॉन का ए सी। इसी तरीके से बाकी के भी निकल जाएंगे। अब कोसाइन क्या है, cosine of angle A, angle A का, एंगल ए कोसाइन, तो बेस अपॉन का हाइपोटेन्यूस, कोसाइन निकल आएगा इस तरीके से, ठीक है। ये सारे क्या कहलाते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कहलाते हैं। अब इसमें ये सारी चीज़ें दे रखी हैं, साइनस, साइन और ये कोसाइन, टेंजेंट, ये सारी चीज़ें, ठीक है। लेकिन ये सब हमें पढ़नी नहीं है, ये सब एग्जाम में नहीं आनी है। The values of trigonometric ratios of an angle do not vary with the lengths of sides of the triangle, the angle remains the same. Side से कोई मतलब नहीं है, एंगल हमारा रिमेन सेम रहता है, एंगल हमारा रिमेन सेम रहता है। अगर आप लोग समझ रहे हो क्या कि साइन, कि साइन ए लिखा हमने, साइन ए किसका हो जाएगा अगर ट्राइंगल ए बी सी में बना दूँ, साइन ए, साइन ए मतलब ए यहाँ पे ये जो ऐसे लिखते हैं, ऐसे हम साइन थीटा लिखते हैं। अब थीटा क्या हो गया, इसको ए, थीटा क्या होता है, रेफरेंस एंगल। हम किसको रेफर कर रहे हैं, यहाँ पे ए को हम रेफर कर रहे हैं थीटा के नेम से, तो ए यूज़ किया जाएगा परपेंडिकुलर। अब साइन क्या हो गया, परपेंडिकुलर, यानी कि इसके सामने वाला परपेंडिकुलर हो गया बी सी और हाइपोटेनियस ए सी हो गया, तो बी सी अपॉन ए सी। अब ये मत समझना कि ये जो साइन ए लिखा है वो साइन ए जो लिखा है, साइन ए जो लिखा है हमने वो साइन इंटू ए का कुछ है, मतलब प्रोडक्ट है, नहीं, ये साइन ए ही लिखा जाता है जहाँ ए थीटा है। थीटा क्या हो गया, रेफरेंस एंगल हो गया, रेफरेंस एंगल हो गया। देख लो, इसको हम ये नहीं लिख सकते, ठीक है, इसको हम ये नहीं लिख सकते, it is called sine inverse A, ठीक है, ओके। अब जैसे बहुत इजी क्वेश्चन हमारे सामने है, हमने अभी क्या पढ़ा, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो हमें परपेंडिकुलर क्या मिल गया, फोर के मिल गया, फोर के। अब हम जब भी रेशियो से हटाते थे तो रेशियो से हटाते थे तो एक्स कर लेते थे ऐसे, तो हम यहाँ पे के मान लेंगे, ज़रूरी नहीं है, अगर एक्स मानना चाहो एक्स मान लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे थ्री के मान लेंगे, यानी कि हमारा परपेंडिकुलर तो फोर के आ गया और थ्री के आ क्या आ गया, थ्री के क्या हो गया, बेस आ गया। अब हमें हाइपोटेन्यूस निकाल के बाकी के रेशियोज को कैलकुलेट करना है। अब ये थ्री के है, ये फोर के है, थ्री के है, ये फोर के है, अब ये निकालना है। इससे हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा लेंगे। क्या, थ्री के का स्क्वायर प्लस फोर के का square is equals to A C square, three three nine K square plus sixteen K square. अब ये क्या आ जाएगा, is equals to twenty five K square आ जाएगा और ए सी ये आ जाएगा, ठीक है, ए सी का स्क्वायर, ए सी क्या आ जाएगा, फाइव के आ जाएगा। ए सी की वैल्यू निकल आई फाइव के। अब कुछ नहीं करना, बाकी के रेशियोज को कैलकुलेट कर लेना है, sine, cos, cot, tan, tan तो दे रखा है, ठीक है, ठीक है, बाकी तो हो जाएगा। ये एक एग्जाम्पल है, इसको हम एक्सरसाइज वाले पोर्शन में समझाएंगे, बहुत ईजी है ये भी।
अगर इस तरीके से नहीं करना है तो मत करना, क्योंकि बहुत ही इजी तरीका हम आपको बताने वाले हैं। ये बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। ये तो सीधा सीधा एक आइडेंटिटी है, वन के बराबर होता है, है ना, वन के बराबर होता है। तो ये तो आपको सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है अगर एम सी क्यूज़ में आया तो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मान लो। कह रहा है कि ओ पी क्यू एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल है, ये राइट एंगल्ड ट्राइंगल है, जहाँ पे आपको ओ पी कितना दे रखा है, सेवन दे रखा है, और O Q minus P Q one दे रखा है। अब कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ओ क्यू का स्क्वायर उठाना है, ओ क्यू का स्क्वायर उठाना है, ओ पी स्क्वायर प्लस इसके रख देना है। ऐसा करते ही आपको स्क्वायरिंग कर देनी है। स्क्वायरिंग करते ही आप लोग क्या देखोगे कि आ, इसकी वैल्यू रख दोगे, इसको इधर ले जाओगे, ठीक है, इसको इधर ले जाओगे, one plus P Q, O Q की वैल्यू आ जाएगी, ओ क्यू की वैल्यू यहाँ रख दोगे, ओ क्यू की वैल्यू रखते ही आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। Exercise eight point one, exercise eight point one का क्वेश्चन बहुत ईजी है, ये भी बहुत ईजी है, पाइथागोरस थ्योरम से हो जाएगा, और ये भी बहुत ज़्यादा ईजी है। ये थ्री है, ये फोर है, तो ये फोर हमारा क्या है, हाइपोटेनियस है, परपेंडिकुलर है, बेस निकाल लोगे, निकाल लोगे, बहुत आसान है, ठीक है। अब ये वाला जो हमने कहा था देखने को, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे हम लोग वहाँ करते हैं बोर्ड पे। Let us assume एक ट्राइंगल है, this is a triangle A B and C, ठीक है। तो हमें क्या गिवन है कि कॉस ए बराबर है कॉस बी के, ठीक है, यही तो गिवन है। कॉस ए क्या हो गया, कॉस ए क्या हो गया, ए बी। इसको हम एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल अज्यूम करते हैं। ये है हमारा सी, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ठीक है। कॉस ए क्या हो गया, कॉस ए क्या हो जाएगा हमारा, base A C upon hypotenuse A B, और इसका बेस, इसका बेस बी सी हो जाएगा upon hypotenuse A C A B. इससे इसको कट कर देंगे, ए सी बराबर आ जाएगा बी सी के, ए सी, ए सी बराबर बी सी, यानी कि ये वाला जो है वो इसके बराबर है। ये दोनों बराबर साइड्स बराबर होते हैं तो एंगल्स बराबर हो जाते हैं। हैंस प्रूव्ड हो गया हमारा कि एंगल ए बराबर हो गया एंगल सी के, वो एंगल बी के, ठीक है। बहुत ही अच्छे से होपफुली आप लोगों को समझ आया होगा। अब कुछ नहीं करना है, इसकी भी वैल्यूज़ निकालनी है, इसमें लगानी है। ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है तो यहाँ से हाइपोटेनियस निकाल लिया, हाइपोटेनियस निकाल लिया तो आराम से रेशियोज निकल जाते हैं, ठीक है। सेम एग्जाम्पल की तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ये तो हमारा ज़्यादातर पूछा नहीं जाता है, बट यार इसको कर लेना, ठीक है, ट्रू फॉल्स है।
उसके बाद है अब हम लोगों को रेशियोज़ निकालने हैं, रेशियोज़ कैलकुलेट करने हैं। तो उसके लिए हमें एक टेबल लर्न करनी पड़ती है। ये है हमारी एट पॉइंट वन टेबल। इसको ना अभी से ही एक पेपर पे लिखो और इसको पेस्ट कर लो अपने सामने जहाँ पर भी बैठ के पढ़ते हो। देखो साइन ए का निकालना है। अब साइन ए का निकालना कैसे इजी है। यहाँ लिखो ज़ीरो, ज़ीरो डिग्री के सामने लिखो ज़ीरो, ज़ीरो डिग्री के सामने लिखा ज़ीरो, लिख दिया। थर्टी के सामने लिखो वन, ये हम छुपा दे रहे हैं बिल्कुल। फोर्टी फाइव के सामने लिखो टू, सिक्सटी के सामने लिखो थ्री और नाइन्टी के सामने लिखो फोर। अब इन सबको डिवाइड कर दो फोर से इस तरीके से, और रूट लगा दो इन पर, रूट लगा दो इन पर, रूट लगा दो, रूट लगा दो, ठीक है। रूट लगाते ही ये क्या निकलेगा, ज़ीरो ही निकलेगा। ये क्या हो जाएगा, वन बाहर निकल आएगा रूट से, और ये टू रूट से बाहर निकल आएगा, टू रूट टू ही रहेगा, अपॉन रूट टू मतलब टू आ जाएगा। तो root two into root two will be, एक सेकेंड, ये रूट टू रहेगा और बाहर टू निकल आएगा, ठीक है। और ये रूट टू रहेगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, root two into root two लिख सकते हैं। ये कैंसिल करा और ये वन अपॉन रूट टू हो जाएगा। ये क्या आ जाएगा, रूट थ्री अपॉन का टू आ जाएगा, क्योंकि टू बाहर निकल सकता है, ये वन आ जाएगा। तो कुछ नहीं, सिंपली यही तो हमारे आंसर्स आ रहे थे, ठीक है। अब कुछ नहीं करो, कॉस निकालना है, कॉस को इधर पहुंचा दो, इसको इधर पहुंचा दो, इसको इधर ही रहने दो, इसको इधर पहुंचा दो, इसको इधर पहुंचा दो। दोबारा से देखना वीडियो को, बहुत ईजीली समझ आएगा। अब इसको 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 डिवाइड कर दो टेन का निकालने के लिए। Zero point one will be zero, one upon two root two, इससे ये कैंसिल हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, इससे ये कैंसिल हो जाएगा वन, इससे ये कैंसिल हो जाएगा रूट थ्री, और one upon zero will be not defined, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, कोसेक निकालना है, इसको इधर पहुंचा दो, इसको एक सेकेंड, कोसेक निकालना है ना, इसका रेसिप्रोकल कर लो, ठीक है। रेसिप्रोकल करोगे इसका, इस वाले का ज़ीरो पॉइंट, इसको क्या लिख दोगे, one upon zero, one upon zero not defined हो जाता है। इसका रेसिप्रोकल कर लो, साइन ए का रेसिप्रोकल कॉस ए हो जाएगा, ठीक है। ये निकालते ही कोसेक ए हो जाएगा, सॉरी, ये निकालते ही इसको इधर ले आओ, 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 ठीक है। बस इसी तरीके से सारे रेशियोज़ लर्न हो जाएंगे। और जैसे ही रेशियोज़ लर्न होंगे, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन 8.2 पूरी आप लोगों को खुद करनी है, क्योंकि वो एक बार टेबल लर्न होगी तभी क्वेश्चन कर पाओगे, क्योंकि ये सारी वैल्यूज़ उसमें रखनी है, वैल्यूज़ रखनी है आंसर निकलेगा, वैल्यूज़ रखनी है आंसर निकलेगा, ठीक है। ऐसे करना है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, P Y Q, P Y Q, P Y Q, ठीक है। P Y Q, P Y Q, P Y Q, कितनी बार तो ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन, बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इसको अच्छे से कर लेना। और ये तो नहीं आएगा, ये आ सकता है किस नंबर में, वन मार्क्स वाले में जो आपके होते हैं, क्या नाम है, पीटी, तो इसको उस हिसाब से लर्न कर लेना पीटी में नंबर लाने के लिए, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, अब इसमें तीन आइडेंटिटीज़ हैं जो याद रखने वाली हैं, याद रखनी है, प्रूफ करने को नहीं आती हैं। Cos square A plus sine square A कितने के बराबर रहेगा, हमेशा वन के बराबर रहेगा। One plus tan square A sec square A के बराबर रहेगा। और ये एक cot square A plus one cosec square A के बराबर रहेगा। तो ये दो आई, तीन आइडेंटिटीज हैं जिस पे ये सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। जैसे इस वाले को करो, इसमें से क्या नाइन कॉमन निकल सकता है और सेक स्क्वायर और टेन स्क्वायर लिख सकते हो यहाँ पे माइनस का। और ये ये तो पता ही है इसकी वैल्यू क्या होगी, वन हो जाएगी, तो nine into one will be nine. Identity से ये सॉल्व हो रहा है। आइडेंटिटी इसलिए ही इंपॉर्टेंट बताई जा रही है कि आप लोगों को लर्न करनी है। इसमें से एक क्वेश्चन पक्का है प्रूव करने वाला, जो आपका इसमें आइडेंटिटी लग के प्रूव हो जाएगा, ये इसमें आपका मल्टीप्लिकेशन कर करके मतलब एलसीएम लेकर के आपका ये प्रूव हो जाएगा। इसी तरीके से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। बट हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें से एक क्वेश्चन आपको रेगुलर पेपर में मिलेगा, पेपर में मिलेगा। टफ हुआ तो इससे बाहर भी आ सकता है। इसके बाद क्या है, इन आ राइट ट्रायंगल, ये ये चीज़ें रहती हैं, ये पूरा हमारा चैप्टर इस तरीके से पूरा हो जाता है। समरी में देख लो वैल्यूज़ आपकी किस किसमें रहती हैं, वैल्यूज़ आपकी इस इसमें रहती हैं, ठीक है। ये तीन आइडेंटिटीज़ हैं, इनको लर्न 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 करना है। और ये किस चीज़ के लिए ही पॉसिबल है, कितने से कितने एंगल्स के लिए पॉसिबल है, बस इतने से एंगल के लिए पॉसिबल है। इसलिए हर हर कोई आइडेंटिटी यूनिवर्सल आइडेंटिटी नहीं है। साइन स्क्वायर ए है बट ये नहीं है, फॉर ओनली इतने से इतने तक, ठीक है, इतने से इतने तक ही है। तो ये पूरा हमारा जो चैप्टर है हमने कंप्लीट कर लिया है विद इन ट्वेंटी मिनट्स। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बट हाँ, इस वाली एक्सरसाइज में हम लोगों ने क्वेश्चंस को, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया है, क्योंकि ये क्वेश्चंस आप लोग खुद जब सॉल्व करोगे उसमें क्वेरीज आएंगी तो आप लोग डाल सकते हो कमेंट सेक्शन में, कम्युनिटी पोस्ट में आंसर डल जाता है। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और डे एट से पहले डे सेवन तक की वीडियोस नहीं देखी है तो देख लेना। Till then take care, bye.